नमस्कार आप देख रहे हैं सीनबी सी आवास का स्पेशल शो एफ और टेक क्लास्रूम मैं हूं दिपाली राना मेरे साथ विरिंदी मौझूद है और अपने इस स्पेशल शो में कोशिश हमारी यह है कि हम ट्रेडर्स को या फिर व्यूवर्स को यह समझा सके कि अगर आप च क्लासिस हुई है टेकनिकल की उसमें हमने सिर्फ बेसिक्स को टच किया है चार्ट क्या होते हैं ट्रेंड क्या होते हैं रिजिस्टेंस सपोर्ट की हमने बात की है लेकिन अगर कोई ट्रेड किसी को लेना है तो और इंडेप्ट एनलेसिस बहुत जरूरी है उस हिसाब से जो candles form होती है चार्ट पे वो बहुत important और variety of candles होती है जिनका indication अलग-अलग होता है अब ने स्कीन पर देखा कि चार्ट exactly होता है कैसा है ना चार्ट को अब बहुत बारिकी से पकड़ते हैं में स्कीन पर एक sequence चार्ट आएगा मैं थोड़ा सबसे explain करना चाहूँगा जड़ा sequence चार्ट देखते हैं कि exactly अब यहां से आगे कि हमारी approach कर रहेगी जैसे कि दिपाली ने कहा भी base क्या होता है resistance क्या होता है यह देखे दिपाली आपके screen पे एक sequence दिखाई देंगी और pattern से भी पहले एक candle है सबसे पहले अब यहां से जो हमें अपनी process शुरू करनी है वो है candle को समझना है candle एक chart का सबसे छोटा भाग होता है अगर आपने उसको read कर लिया आपने उसको पहचान लिया तो उसके बाद आपकी pattern को read करने की process और पूरे यह चार्ट है लेकिन इस चार्ट के तीन टुकड़े हैं चार्ट, pattern और candle sticks अच्छा दिबाली इससे पहले हमने काफी चारी चीज़े पढ़ी कुछ वीवस ने काता है कि जड़ा एक बार candle sticks को फिर से समझा दीजे थोड़ा candle sticks को समझते हैं जरा प्लीज एक बार थोड़ा सा पीछे चलते हैं और हलका से revision करके दिखते हैं कि candles को read कैसे करते हैं उसके बाद आज के हमारे मेमान होंगे आशिष चत्रुम होता जिससे हम समझेंगे कि candle sticks को कैसे study किया जाना चाहिए और उनके relevance पूरे चार्ट में क्या होती है तरह प्लीज वो एक बार revision चार्ट लेके आईए आपके स्क्रीन पर दो candle sticks है याद रखिए एक है green और एक है red green वो जिस दिन price बढ़ा है open नीचे होता है यह जो कोना होता है इसका उसके बाद low exactly जो wick होती है जो पतली से करा आप देखिए आपको एक लकीर दिखाए दिरी नीचे की तरफ उसका निचला भाग होता है low उपर की तरफ जो कोने वाला दूसरा edge होता है वो था close और बिलकुल उस wick का यानि shadow का याद रखे इस पतली लकीर को बोलते है shadow ऊपर और नीचे वाली को shadow intraday high को reflect करती है lower shadow intraday low को reflect करती है और हो गया open और close और दूसरी होगे दिपाली red candle यानि price नीचे गिरा open कहां हुआ close कहां हुआ और उसका intraday low क्या था और intraday high क्या था तो यह basic candlestick विरेन ने आपर बताई है लेकिन जैसे कि हमने पहले भी mention कि कि candles के भी अलग-अलग patterns होते हैं अब उन patterns पर focus करते हैं क्योंकि अगर आपको charts को और गहराई से समझना है तो candlesticks को भी समझना पड़ेगा आशिश हमारे साथ मौजूदे पहले उनसे quick view इसी पर रिलेते हैं कि अगर trade करने के लिए chart reading करनी है तो candles को read करना कितना important है बताई याशिश बिल्कुल दिपाली तो देखिए सबसे पहले नमस्कार सभी दश्यकों को और candlestick जो है Japanese candlestick इनको कहा जाता है यह आज से नहीं कई सदियों से use इसको जो Japanese old time traders होते थे या पुराने traditional traders होते थे इनको use करते थे अपने judgment के लिए commodities के prices के judgments को समझने के लिए और मुझे लगता है कि आज जब हम देख रहे हैं कि आज भी यह जो जो इसकी जो थियोरिय वो तनी applicable होती है तो इसको बड़ा सिंपल सब्सक्राइब में समझाया जाता है आप अगर से वहापे candlestick लगाया होंगे तो इसको मैं कहूंगा कि दो तरह से इसको रीड करते है या तो blue bar green bar या white bar इसको इसको indicate क्या जाता है इसका मतलब है कि open जो है और close जो हो है अगर close जो higher है वो open से तो जो body का shape बनेगा वो wide bar का बनेगा या blue या green जो आप देना चाहें और अगर से आपका जो open है वो close के मतलब जो ओपन है और ग्लोज जो है वो ओपन के नीचे है मतलब कि नेगेटिव डे हुआ है यहने 100 रुपय का ओपन हुआ और क्लोजिंग 95 की हुई है तो उस दिन जो बॉड़ी बनेगी केंडल स्टिंग की वो रेड बनेगी उसको हम ब्लैक बार भी बना सकते हैं या रेड ग्रीन बार गोलते है तब हम केते हैं जो जो है वो फिर बन से हायर के बने तो इसी को हम चैनल स्टिक कहते हैं जितनी बड़ी आपका कैंडलका साइज होगा वो यह इंडिकेट करता है उतना बड़ा अप्णू उस स्टॉक के अंधर में आया जितना बढ़ा रेड बार दे को नज़र आई एंगे झार में के लिटेंगे पहले केंडल स्टिक्स को मैं अलका सा कर आप देखेंगे आगे का रोड मैं पुर फिर हम पढ़ेंगे पैटन्स को उसके बाद हम आएंगे अल्जेस पे और गैप्स पे लेकिन यहां से अब शुरुवात करता हूं मैं केंडल स्थिक्स को समझने की यह कुछ बहुत चचित पैटरंस हैं जिनको हम रीड करते हैं रोज बर रोज और याद रखे यह रिवर्सल पैटरंस होती है यानि प्राइस एक डिर्क्शन में जा रहा था और सड़नली रिवर्स हो गया आश इंगल्फिंग का मीनिंग बड़ा सिंपल है उसको हम जो साइकलोजी के टम्स में बजार को जो बिहेवियर के टम्स में समझते तो उससे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं एक दिन ऐसा हुआ जब हम देख रहे हैं कि बजार ने एक अच्छी वाइट बार बनाया या जिसका मतलब है बजार एक अच्छी खासी तेजी के अंदर बंध हुआ और उसके अगले दिन हम देखते हैं कि एक ऐसा बार बना जिसने पिछले दिन के जो आपके बार जो पिछले दिन का हाई बना उसके उपर स्टॉक खुला बड़ जब लोग क्लोज हुआ तो कल के जो लोज हैं उसके नीचे क्लोज हुआ इसका मतलब है सेकंड जो बार बनी वो बहुत बड़ी रेड बार बनी या बहुत बड़ी ब्लैक बार बनी जिसके अंदर में पिछले दिन की जो बार है वो इसका छोटा सा हिस्सा बन गया और इस सेकंड बार ने बहुत बड़ा एक र कि आज जो सेलिंग हुई वो काफी इंटेंस वी और इसका मतलब है अब बजार ने अगर से इसके अगले दिन इस लो को जो सेकेंड डेका जो बना जिसके दिन काफी सेलिंग हुई उसको ब्रेक किया तो इसका मतलब है मंदी जो है वो कंटीनु रहेगी और उसको मंदी के के अंदर में टूडे रिवर्सल पैटन के नाम से जाना जाता है ने पूरा समेट लिया एक्जेक्ली इनवर्स सेंटीमेंट के साथ यह आपके स्कीन पर पैटन आएगी न एक है बुलिश और एक है बेरिश निया या एक दिन जब पहले बहुत तेजी थी और अगले दिन मंदी उसको कवर कर लिया तो यह एक्जेक्ली कर देखें बेरिश न बेटन है इसको चार्ट पर रीट कीजिए बहुत बहुत बहुतरीम पैटन से लिए बुलिश एंगलफिंग पैटन है वीकनेस लगा तार उसके बाद एक दम से एक सेशन में तेजी बरी और एक बड़ी ग्रीन कैडल फॉर्म हो गई तो यहां भी इंडिकेशन यहीं मिलता इसके बहुतन है बेर sow dollar हम जैपनी में यहीं में इसका शावध रथ होता है टैक्ट्रीälोच में में लेकिन यह बहुत इंक्टेव और बहुत कारगर पैटन है मैं इसको बहुत यूज़ करता हूँ थोड़ा से एक स्पिन कीज़े इस पैटन को भी दोनों पैटन्स को संगशेप में तो यह तरीके का एक बहुत शॉट टर्म इंडिकेटर होता है यह समझने के लिए कि बजार का ट्रेंड नीचे जाने वाला या उपर जाने वाला है तो मैं एक एक जामपल लेता हूँ तीन दिन के डेटा को लेके पहला दिन जो बना उस दिन ही अच्छी खासी तेजी हुई यानि कि एक लॉंग वाइड बार बना या आप इसको ग्रीन बार समझ सकते हैं उसके बाद एक सेकेंड एक बार बना जिसने ना पिछले दिन के हाई को क्रॉस किया और ना ही पिछले दिन के लो को क्रॉस किया एक बहुत ही सीमित दाइरे के अंदर में एक स्मॉल ब्लैक केंडल बना ब्लैक कंडल का मतलब उस दिन मंदी हुई, पर मंदी बहुत बड़ी नहीं हुई, यहींने जो मंदी थी ऊस ने ना कलके लो को ब्रेक किया, और साती-सात हाई तो खहर कर रॉस करने की बात यह, बड़ कलके लो को भी ब्रेक ने किया, जब हम इस तरह का पैटर्न देखते हैं और एक black bar बनता है उसके तीसरे दिन अगर से बजार इस दूसरे दिन के low के नीचे trade करने लगे इसका मतलब है बजार में short term में selling pressure आएगा और थोड़ा मंदी और उसका दबाओ बनेगा तब हम क्या करते हैं जो second day bar बना उसके high को stop loss रखकर short positions recommend करते हैं और low के break होते ही second day के low क होते ही यह fresh short positions बनाई जाती है ताकि एक अच्छी कासी down side stock के अंदर में देखने को नजरा सकती है इसी तरह से bullish arami एक बहुत ही simple pattern है जब आप देखते हो कि एक बहुत बड़ा मंदी का दिन बना और second day में एक छोटी सी wide bar बनी मत्तब तेजी हुई बट तेजी इतनी बड़ करें तो हम जब second day में देखते हैं कि एक wide bar बना इसका मतलब है आज कहीं न कहीं जो traders थे वो इस stock के अंदर में कोशिश किये कि पिछले दिन के low को break न करें और एक slightly positive close आज के दिन हुआ तो जैसे ही third day में इस second day के high को cross करते हैं तो तेजी की जाती है और second day के low को stop loss रखकर य होता है और एक short term तेजी आपको बजार के अंदर देखने को मिल सकती है और सी पैटन को कहा जाता है बुलिश हरामी तो बेरिश हरामी और बुलिश हरामी आप अगर चार्ट देखेंगे और जैसे के आशिश ने समझाय भी तो बिल्कुल क्लियर है बेरिश हरामी की बात करे तो लगातार स्टॉक गिर रहा है अचानक से वो गिरावट रुखी एक छोटी सी ग्रीन कांडल फॉर्म हुई लेकिन अगले दो दूर में उस कांडल का साइज ग्रीन कलर में ही बढ़ता गया तो ये एक इंडिकेशन देता है कि शायद अब यहां से ट्रेंड जो है वाप करता है फिर गैब डाउन होता है और उसके बाद एकदम से तेजी से रिकावर होकर अपने हाइस के आसपास पहुँच जाता है आशिशा आप समझाए हैमर पैंडल स्टिक क्या होता है इसकी रेलेवन्स क्या है बहुत सिंपल है इसको समझना कि अगर जैसे आपने कहा दो तीन दिन या कंटिनसली गिरावट का दौर चल रहा था और सड़नली एक दिन ऐसा होता है कि नेक्स्ट डे स्टॉक जो है वो ओपन तो नीचे होता है मैं एक्जाम्पल के साथ कहूंगा कि कल के दिन जो लो बना वो 100 रुपय का बना और आज के दिन जब हमने देखा ओपनिंग हुई तो 96 पे होई इसका मतलब कल के लो से नीचे ओपनिंग हुई पर जब स्टॉक ने पूरे दिन में रिकवरी किया 96 से रिकवरी होते होते हमने देखा स्टॉक 105-106 के लेवल पे जाकर के हाई बनाया और उनी लेवल्स के आसपास जाकर के क्लोजिंग दे दी 105-106 के आसपास तो एक हैमर पैटरन बन गया इसका मतलब है पूरे दिन जो नीचे पे लूर लेवल्स पे मन्दी हो रही थी उसको ट्रेडर्स ने पूरी तरह से अब्सॉप किया और एक अच्छा खासा रिकवरी पू तो नई तेजी उस पूरे उस मार्केट के अंदर में ट्रेंड जो है वो रिवर्सल होता हो आपको नजरा देखे इसमें मतलब जो डोजी है डोजी तो बड़ा सिंपल है कि हम उसके अंदर में यह बोलते हैं कि जो पूरा दिन की जो एक्टिविटी है उसमें हाई लो बहुत सारे बंदे हैं बट जब ओपन और क्लोज हैं वो एक ही लेवल पे बंद होते हैं इसका मतलब बायर और क्लोज हम और क्लोज है इसका मतले हैं किल देखाय और उपन और क्लोज के बंद होगा ऊचैनल रहेगा कि जो डोजी पैटन बनेगा वहाँ open और close आपका एक जगा पर रहेगा. ओके, ये रोजी थी और हैंगिंग में आशिशो से explain करेंगे? हाँ, इसके अंदर में क्या होगा? प्राइस पैटन नजर नहीं आएगा. यानि तीन-चार दिन बजार में तेजी हुई, पाँचवे दिन एक ओपनिंग अच्छी खासी हुई, गैप अप ओपनिंग हुई, पर जो क्लोजिंग हुई वो रेड हुई, और पाँचवे दिन के बाद जब जैसी मार्केट इस लो के नीचे ट्रेड करेगा, तो वो एक हैंगिंग मैन के जैसा दिखेगा, जो की मंदी को इंडिकेट करता है. हम, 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 ओकी, याद रखिए, डोजी, मैं जब इस फिगर को आपके सामने रख रहा था, मैंने स्क्रीन के कोने के भाग पे एक एक इग्जेक्ली पैटरन को थोड़ा सा डीटेल में एक्स्प्रेंट किया था, डोजी और आफ फॉर्मेशन लेके आईए, यह होता है पॉज, हर चीज़ को पैटरन स्क्री मत समझेए, यह होता है पॉज, यानि प्राइस एक डिरेक्शन में था, गिर रहा था, गिर रहा था, गिर रहा था, लेकिन सिड़नली मार्केट समझ नहीं पाया, पॉज, कि अब हम गिर रहे हैं, हमें गिरना चाहिए, नहीं चाहिए, हम चड़ेंगे यहां से, यहां नहीं चड़ेंगे, तो यह था पॉज दिपाली, अब देख रहे हैं, ओपन, सेम, क्लोज, सेम, हाई, वाइ, लो वाइ, यह था पॉज, और उसके दिन, उसके अगले समझाया जा रहे हैं आप किसी भी स्रॉक का चार्ट अपने घर पे खोल के देखिए इन चार्ट जो जो समझाया जा रहा है आपको इस शो में उसको एपलाई कीजिए उन चार्ट पर तब आप जादा बहुतर तरीके से समझ पाएंगे लेकिन एक और कैंडल स्टिक पैटन हो वो ठोड़ी से डिफेंट हो जाती है इनस सेंस की इसको जब ओके दखेए आशी से अभी शामिल होंगे त्री लाइन स्ट्राइक डीपाली एकजेक लिएर आप देखें इसमें क्या है एक बड़ी वाइल बार है सेलिंग, स सेलिंग, selling selling चार दिन से selling हो रही है लेकिन पिछले तीन दिन के sentiment को एक दिन के देखें पिछला मान लीजी ये last जो red candle है ये Monday है Tuesday को बाजार एक बार फिर से खुला उस close के असपास because बाजार dilemma में था कि क्या होगा क्या नहीं होगा नीचे भी खिसका उस Monday के लोको भी wallet किया लेकिन suddenly कोई ऐसी news थी company का clarification था या बाजार में कुछ ऐसा हुआ कुछ ऐसी forces आई कि उन्होंने पिछले दिन के सारी forces को जब मंदड़ी हावी हो रहे थे उनको take over कर लिया तो हमने क्या कर रहा हमने Monday के हाई को क्रॉस किया हमने गुरुवार के हाई को क्रॉस किया हमने बुदवार के हाई को क्रॉस किया तो circumstances बिल्ग को बदल गए इसे बोलते है थ्री लाइन स्ट्राइक अच्छी pattern है एक और pattern है जो की इंटर डे में काफी interesting होती है उस पे हम बात करेंगे एक छोटा सा बेक लिए कर तुरंध हाजिर होते हैं आप देख रहे हैं F&O in Tech Classroom आशिश चत्रमोथा बने हुए हैं हमारे साथ आपको समझाने के लिए कि candles जो अलग-लग तरीके की होती है उनके माइने क्या है क्या relevance है चार्ट्स पर इंसाइड बार कैंडल क्या होती है क्या relevance है समझाई आशिश चरह इंसाइड बार कैंडल के बारे में तो देखें इंसाइड बार जो कैंडल है जैसे हमने पिछले दिन कोई पराइस की अक्टिविटी थी किसी पर्टिक्लर रेंज के अंदर और जो second day follow up जो आपका action है वो action पिछली जो activity है उसके दाइरे के अंदर में हो रही कहने का मतलब कल जो position थी उसका low था 100 का और 105 का high था तो next day जो बार बनेगा वो inside बार बनेगा कहने का मतलब है जो open और low है वो इस 105 और 100 के range के अंदर में बनेगा ना वो उपर के high को cross कर रहा है ना वो low को cross कर रहा है उसको हम inside bar कहते है इसका मतलब है वहाँ पर पे अभी एक तरीकी की indecisiveness है और बजार जो है वो वेट कर रहा है एक clear trend का जब भी inside bar को cross करेगा तब एक short term तेजी होगी otherwise मुझे लगता है otherwise इसमें जो generally देखने को मिलता है कि पिछले दिन का जो low है जब तक ब्रेक ना करें आप इसको shorting opportunity नहीं create कर सकते है साथ ही साथ आप आप इरेंद बात करें थे three line strike की जी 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 तो three line strike भी एक बहुत ही interesting pattern होता है इसके अंदर में suppose आप देखें कि एक तीन दिन तेजी चल रही है कहने का मतलब हर दिन जो close हो रहा है वो पिछले दिन से better close हो रहा है और open low होता है पर close higher होता है ऐसा continuously तीन दिन हो रहा है तो इसको तरीक है कि white soldiers बोलते तीन white day की body मिलेगी और green day की body मिलेगी और suddenly एक दिन ऐसा आता है कि एक black bar बनेगी जो last तीन दिन के lows को hit कर देगी इसका मतलब है जो एक ही जो down low है वो कही ना कहीं short term जो momentum है उसको break करेगा उसके अंदर weakness create करता है और bulls की ताकत को थोड़ा कम करता है तो यह जो three line strike होती इसके अंदर में जो fourth bar बनता है इसे बुलने के लिए यह three line strike कहते है but actually four line strike होता है जिसके अंदर तीन बार जो वो positive side पर बनती है और fourth जो बार होता है उसके अंदर एक selling pressure आता है यह selling pressure इतना intense होता है कि लास्त तीन दिन के जो लोज है उनको break करने में जब आप intraday trading करते हैं तो बहुत बहुत कारगर होती है तो चार केंडल स्टिक का इंतजार कीजिए पांचवी केंडल स्टिक में जहां भी breakout breakdown आए तो उसको trade कीजिए और intraday में आशिष morning star और shooting star I think यह दो trades में और दो patterns और cover करना चाहता था जरात्रो असा इनको भी explain कीजिए morning star जो pattern है वो भी अपने हमें बहुत ही एक बढ़िया pattern होता है इसके अंदर में हम लोग देखते हैं कि जो एक दिन fall होती है बढ़ी और उस fall के बाद next day stock एक छोटी सी body बनाता है previous day को लोग को break करता है बट closing जो है वो higher side पे देता है याने पिछला दिन red bar का था अगले दिन हम खुलते नीचे हैं पर closing एक small body के अंदर में green bar की या white bar की करते हैं और उसके बाद में next day हम आज जो चोटी सी बार बनी थे उसके high को cross करते हैं और पिछले दिन के पहले का high बना उसको test करते हैं इसका मतब एक clear reversal pattern होता है जिसके अंदर एक अच्छी खासी तेजी होती है जहां पर आप ये बोल सकते हो कि जो मंदी थी उसको पहले pause किया गया नीचे से recovery ली गई और अगले दिन एक बड़ी तेजी होई जिसने परसो के पूरी मंदी को cover करके उसके high के आसपास बन गया तो follow up जो दिन होते हैं उसके अंदर ये माना जाता है कि आने वाले दिनों में एक अच्छी खासी तेजी देखने को उसमें नजरा जाती है तो ये morning star candle के बारे में आशीश ने बता है और in fact आज के इस episode में हमने जो candles पर detailed focus किया है उमीद ये करते हैं कि आपको ये समझ माया होगा कि जो अलगलग तरीके की candles होती है उनके मायने क्या होते हैं उनको कैसे read किया जाता है और social media platforms पर भी ये show हमारा available रहेगा तो आप वहाँ भी दुबारा देख सकते हैं और इस study को apply कर सकते हैं लेकिन विरे अगले episode में हमारा focus trend lines पर पहले तो आपको मेहनत करनी हैं बहुत सारी patterns हभी बाकी हैं जिसको हम cover नहीं कर सकते हैं आप जाईए cover करिए इनको read कीचे और दूसी बात अगले episode में हम देखेंगे exactly patterns कैसी कैसी होती हैं जो कि 10 बारा अच्छी patterns होती हैं जो कि कारगर होती है उनको read करेंगे अगली बारा चलिए इस car show में इतना ही अगले episode फिर हाजर होंगे नमस्कार झाल